नमस्कार बच्चों, आज हम लोग R S Aggarwal maths class 12 का सॉल्व कर रहे हैं और आज हमारा है Chapter 6 application of determinants. Actually इसमें हम लोग जो है ना determinant का यूज़ करके ट्रायंगल का एरिया निकालने वाले हैं। एक्सरसाइज है 6C R S Aggarwal का, और इस एक्सरसाइज में 1 टू 8 क्वेश्चन है, तो हम लोग आज सारा का सारा क्वेश्चन 1 टू 8 सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ क्या क्वेश्चन कह रहा है कि find the area of triangle whose vertices are, कहते हैं एक ट्रायंगल उसका वर्टिसेस दिया हुआ है A three eight B minus four two C five minus one. ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले तो एक चीज़ सीख लो कि एरिया ऑफ ट्रायंगल, अगर मान लो हम लोग एक ट्रायंगल है हमारे पास, जैसे ये मान लो ये ट्रायंगल है हमारे पास ए बी सी, ये ट्रायंगल है हमारे पास, और मान लो इसका वर्टिसेस है हमारे पास एक्स वन वाई वन, इसका वर्टिसेस है एक्स टू, इसका vertex x two y two, और इसका वर्टेक्स है x three y three, C x three y three, ये वर्टिसेस है ए बी सी। तो area of triangle A B C, जो ट्रायंगल का एरिया होता है वो क्या होता है, मॉडुलस ऑफ, क्योंकि एरिया हमेशा पॉजिटिव होता है तो हम लोग मॉडुलस लेते हैं, modulus of one by two into determinant x one x two x three, है ना, y one y two y three one one one, ऐसा ले लो। या फिर इसी को क्या लिख सकते हैं, modulus of one by two x one y one one x two y two one x three y three one, दोनों एक ही बात है, है ना। इसका ट्रांसपोज करोगे तो यही आ जाएगा। तो या तो तुम इसका यूज़ करो या तो इसका यूज़ करो, दोनों सेम ही है, तो जो इसमें कंफर्ट हो जाए वो इसी का यूज़ करो, दोनों से सेम ही वैल्यू आने वाला है। ठीक है बच्चों, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारा यहाँ पर जो गिवन है वर्टेक्स दिया हुआ है हमारे पास, ए का कोऑर्डिनेट क्या है हमारे पास, अगर ध्यान दो तो है थ्री एट, ठीक है। बी का कोऑर्डिनेट देखो क्या है हमारे पास, माइनस फोर टू, और सी का कोऑर्डिनेट देखो क्या है हमारे पास, फाइव माइनस वन। तो area of triangle A B C, area of triangle A B C equals to क्या हो जाएगा, modulus of modulus of one by two और determinant क्या है तुम्हारा एक्स वन वाई वन, मतलब three eight, x one y one one, फिर क्या है तुम्हारा माइनस फोर टू वन, फिर क्या है तुम्हारा फाइव माइनस वन और वन, ऐसा आ गया। ठीक है, बस इसको एक्सपेंड करना है, अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो चलो इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग जल्दी से। तो एक्सपेंड अलोंग, किसी पर कर लो, आर वन पर जैसे कर लिए, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा तुम्हारा modulus of modulus of one by two. अच्छा, मॉडुलस इसलिए ले रहे हैं कि अगर बाई चांस इसकी वैल्यू, इस determinant की वैल्यू निगेटिव आए तो क्योंकि एरिया है तो वो हमेशा पॉजिटिव होता है, तो हम लोग उसको पॉजिटिव बना पाएँ। अब देखो यहाँ से रो वन, हम लोग इस रो पर, इस रो पर हम लोग काम कर रहे हैं, ये वाला रो पर, तो इस पर थ्री एट वन है, तो पहला तो थ्री आया प्लस के साथ, ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, तो क्या आ जाएगा इसका determinant टू इंटू वन, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है टू इंटू वन, तो टू इंटू वन टू आ गया, माइनस फिर वन इंटू माइनस वन तो माइनस वन आ जाएगा, one into minus one minus one तो माइनस माइनस प्लस आ गया वन आ गया, ठीक है। फिर ये थ्री, इसके बाद इसका सिंबल क्या होता है माइनस, तो ये आ गया माइनस एट। अब ये अपना रो, ये वाला रो अपना और ये वाला कॉलम अपना डिलीट करेगा यहाँ से, तो क्या आ जाएगा यहाँ से देखो तो माइनस फोर इंटू वन तो माइनस फोर आ रहा है, और minus one into five, one into five कितना आ गया फाइव, ठीक है। और फिर क्या आ रहा है ये वाला का सिंबल ये वन, तो प्लस वन हो जाएगा, तो ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट करेगा। ये एक्चुअली determinant हम लोग पहले एक्सरसाइज में पढ़ चुके हैं कैसे निकालना होता है determinant, कैसे अपने को एक्सपेंड करना होता है, तो आप लोग को पता ही है इसके बारे में। तो यहाँ से ये रो और ये कॉलम ख़त्म, तो यहाँ से minus four into minus one तो फोर हो गया, और माइनस टू इंटू फाइव कितना आ गया टेन हो गया, ऐसा, ठीक है। चलो आगे बढ़ो अब इसको। तो ये देखो क्या आ रहा है तुम्हारा मॉडुलस, तो मॉडुलस को हम लोग ऐसे लिख देते हैं क्योंकि ये determinant है और अब जो ये सिंबल ले रहे हैं ये मॉडुलस का है, तो मॉडुलस वन बाई टू, और यहाँ से देखो अब ये determinant, ये मॉडुलस का सिंबल है, यहाँ पर ये determinant का सिंबल था, ठीक है। तो क्या आ रहा है तुम्हारा देखो three into two plus one three minus eight into minus four minus five तो माइनस नाइन, ठीक है, और plus one into minus six ऐसा हो रहा है। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा one by two, three three जा नाइन प्लस नाइन एट जा सेवेंटी टू और माइनस सिक्स, ठीक है, माइनस सिक्स, ये सिक्स हो रहा है, ठीक है बच्चों। अब देखो आगे तो क्या आ गया यहाँ से हमारा determinant वन बाई टू, और ये क्या आ रहा है तुम्हारा seventy two plus nine eighty one हो गया तुम्हारा, और माइनस सिक्स ये हो रहा है तुम्हारा, देख लो। तो यहाँ से क्या आ रहा है deter modulus one by two into eighty one में सिक्स अगर माइनस करते हैं तो क्या आता है हमारा सेवेंटी फाइव आता है, ये आता है सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव बाई टू आ गया, क्योंकि ये तो पॉजिटिव नंबर है तो मॉडुलस से बाहर भी पॉजिटिव ही आ जाएगा। तो सेवेंटी फाइव बाई टू, तो सेवेंटी फाइव बाई टू कितना आ जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, है ना, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ये तुम्हारा स्क्वायर यूनिट्स, क्योंकि एरिया है तो स्क्वायर यूनिट्स हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखो next question, find the area of triangle whose vertices are. यहाँ भी वही है, ट्रायंगल का वर्टिसेस दिया हुआ, एरिया निकालना है। तो सोल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, ए का जो कोऑर्डिनेट है वो है माइनस टू फोर, बी का जो कोऑर्डिनेट है वो है तुम्हारा टू माइनस सिक्स, सी का जो कोऑर्डिनेट है तुम्हारा वो है फाइव फोर, ठीक है। तो area of triangle, area of triangle A B C, तो ट्रायंगल पूरे लिखने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्ट में हम लोग लिख देते हैं ऐसा, triangle A B C equals to modulus को खाली एम ओ डी लिख देते हैं, मॉडुलस ऑफ वन बाई टू और determinant x one y one minus two four और वन, फिर x two y two two minus six one, फिर x three y three five four one, ऐसा, ठीक है। ये मॉडुलस ऑफ इतना आ गया। तो चलो अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग, आर वन पर ही एक्सपेंड कर दो इसको, तो expand along R one, R one पर एक्सपेंड कर लेते हैं। तो देखो क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ पर, मॉडुलस ऑफ वन बाई टू, और अब देखो यहाँ पर ये तो देखो यहाँ पे माइनस टू है, इसका सिंबल प्लस होता है तो प्लस और माइनस टू तो माइनस टू हो जाएगा हमारा। अब ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, क्या बचेगा, minus six into one minus six और minus one into four four, ठीक है, माइनस फोर, ये प्लस सिंबल इसका वाला प्लस इधर वाला माइनस, तो माइनस फोर। अभी अपना रो अपना कॉलम खत्म हो रहा है, कर रहा है, ये टू को वन से तो टू वन जा टू आ रहा है, और माइनस इस वन को फाइव से तो वन फाइव जा फाइव आ रहा है, और फिर ये प्लस वन हो जाएगा तो प्लस वन, ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट कर रहा है तो टू फोर जा एट आ गया यहाँ से, हम minus minus six into five minus thirty, तो माइनस माइनस प्लस थर्टी हो गया। चलो अब इसको सॉल्व करना है, तो मॉडुलस को हम पूरा मॉडुलस ले लेते हैं वन बाई टू, और अंदर में देखो अब क्या है, minus two into minus ten minus four into minus three one into thirty eight, ठीक है, ऐसा हो गया। तो देखो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा, तो ये मॉडुलस है one by two minus two into minus ten twenty, अब प्लस फोर थ्री जा twelve plus thirty eight plus thirty eight, ऐसा हो रहा है। चलो अब इसको ऐड करना है अपने को, तो देखो मॉडुलस है तुम्हारा one by two into thirty eight plus twelve fifty, fifty plus twenty seventy, तो अब यहाँ से ये तो कैंसिल हो जाएगा हमारा थर्टी फाइव है ना, ये हो जाएगा तुम्हारा थर्टी फाइव, तो ये आ गया तुम्हारा थर्टी फाइव। अब मॉडुलस से बाहर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही आएगा, और क्योंकि एरिया है तो स्क्वायर यूनिट्स हम लोग लिख सकते हैं इसको, और यही हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई। चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा next question, find the area of the triangle whose vertices are. Triangle का एरिया निकालना है जिसका वर्टिसेस दिया हुआ है हमारे पास, तो यहाँ भी वर्टिसेस दिया हुआ है, एरिया ट्रायंगल का एरिया निकालना है। तो ए का कोऑर्डिनेट हमारे पास है minus eight minus two, B का कोऑर्डिनेट हमारे पास है minus four minus six, C का कोऑर्डिनेट हमारे पास है माइनस वन फाइव। तो area of triangle A B C देखो क्या हो जाएगा हमारा, area of triangle A B C क्या हो जाएगा तुम्हारा, मॉडुलस ऑफ वन बाई टू और determinant x one, x one है minus eight, y one two minus two one, फिर x two minus four, y two minus six one, x three minus one, y three five और वन। अब इसको हम लोगों को सॉल्व करना है, तो ये क्या आ जाएगा तुम्हारा मॉडुलस ऑफ वन बाई टू, और इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग, expand along R one, R one पर एक्सपेंड कर रहे हैं तो माइनस एट आ गया यहाँ से, एक्चुअली साइन इसका प्लस होता है तो प्लस माइनस माइनस हो गया माइनस एट इंटू ये अपना रो कम कम कैंसिल डिलीट कर रहा है, कॉलम भी डिलीट कर रहा है, तो minus six into one minus six minus one into five five, फिर माइनस और इसका है क्या है माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा। ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट करेगा तो four into minus one minus four और minus one into minus one minus one तो माइनस माइनस प्लस वन हो गया। और फिर देखो प्लस वन, ये वन आ गया प्लस, ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट करेगा, ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा तो minus four into five minus twenty और minus minus six into minus one तो माइनस माइनस प्लस सिक्स हो जाएगा, तो सिक्स हो गया यहाँ पर। तो इस तरह से हम लोग determinant यहाँ पर एक्सपेंड कर लिए। तो मॉडुलस का अब हम लोग मॉडुलस ले लेते हैं और वन बाई टू, और अब यहाँ से देखो minus eight into minus eleven, ठीक है, plus two into minus three, two minus four plus one minus three आ गया, और plus one into minus twenty six, ये मॉडुलस के अंदर है। तो देखो ये क्या आ रहा है तुम्हारा मॉडुलस वन बाई टू और यहाँ पे minus eight into minus eleven, तो इलेवन एट या eighty eight minus six minus twenty six, ठीक है, और ये मॉडुलस यहाँ पर बंद है हमारा। तो यहाँ से क्या आ जाएगा determinant वन बाई टू, और ये देखो क्या है यहाँ पर एटी एट माइनस थर्टी टू है ना, ट्वेंटी सिक्स और माइनस सिक्स है दोनों, तो माइनस वाला दोनों ऐड हो जाएगा, तो माइनस थर्टी टू आ गया इस दोनों को ऐड करने पर। तो यहाँ से आ गया तुम्हारा determinant one by two into minus करो तो ये कितना आ रहा है तुम्हारा फिफ्टी सिक्स, ये फिफ्टी सिक्स आ रहा है। अब इसको इससे कैंसिल कर दो तो टू ट्वेंटी एट टू या फिफ्टी सिक्स हो जाता है, तो ये ट्वेंटी एट आ गया और ये हमारा स्क्वायर यूनिट हो जाएगा क्योंकि एरिया है स्क्वायर यूनिट्स। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर वन सी। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। चलो आगे चलते हैं हम लोग। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पर वन डी है हमारा, वन का डी नंबर क्वेश्चन है, find the area of triangle with vertices. यहाँ भी वही है, वर्टिसेस दिया हुआ है पी क्यू आर का। सोल्यूशन हमारे पास जो गिवन है वो क्या क्या है गिवन, पी का जो कोऑर्डिनेट है वो है जीरो जीरो, क्यू का जो कोऑर्डिनेट है वो है सिक्स जीरो और आर का जो कोऑर्डिनेट है वो है फोर थ्री, ऐसा है। ठीक है, तो area of triangle P Q R equals to modulus of modulus of one by two. चलो सबसे पहले x one y one zero zero one, फिर x two y two six zero one, फिर x three y three four three one, ऐसा हो गया। तो चलो ठीक है, अब इसको बस सॉल्व कर देना अपने को। तो मॉडुलस ऑफ वन बाई टू और एक्सपेंड कर लेते हैं इसको आर वन पर, एक्सपेंड अलोंग, जिस पर चाहो उस पर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आर वन पर एक्सपेंड कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, पहला तो जीरो आ गया, माइनस जीरो आ गया, इसके साथ तो कुछ होने वाला नहीं है, प्लस वन। अब अपना रो अपना कॉलम डिलीट किया, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन अब minus zero into four zero ये आ रहा है। ठीक है, तो देखो अभी यहाँ से क्या आ रहा है, मॉडुलस वन बाई टू और अंदर में सिर्फ एटीन बच रहा है हमारा ना, तो ब्रैकेट लेने का कोई काम ही नहीं है, एटीन आ गया। तो यहाँ से इसको काट दो, कितना बार में जा रहा है, नौ बार में। ठीक है, तो क्या आ रहा है, नौ मॉडुलस से बाहर आएगा तो नौ ही आ गया और ये नौ स्क्वायर यूनिट हमारा आंसर है। तो ठीक है बच्चों, आ गई समझ में। चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो वन का ई है हमारा, find the area of triangle with vertices are, vertices दिया हुआ है। सेम ही टाइप का क्वेश्चन था कि क्या है तुम्हारा जो गिवन है वो गिवन है हमारा P का जो कोऑर्डिनेट है वो वन वन है, Q का जो कोऑर्डिनेट है वो टू सेवन है और R का जो कोऑर्डिनेट है वो टेन एट है। ठीक है, तो area of triangle P Q R निकालना है अपने को। तो area of triangle P Q R equals to क्या हो जाएगा, modulus of one by two determinant x one y one x one one y one one और वन, फिर x two two y two seven फिर वन, फिर x three ten y three eight और ये वन है ना। अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग आर वन पर, एक्सपेंड अलोंग आर वन पर एक्सपेंड कर रहे हैं इसको हम लोग। तो क्या आ रहा है हमारा modulus of one by two plus one, तो ये अपना रो अपना कॉलम ख़त्म किया, सेवन वन जा सेवन माइनस एट, तो seven minus eight minus one, अपना रो और अपना कॉलम ख़त्म किया, टू वन जा टू माइनस टेन वन जा टेन, ऐसा। फिर क्या है तुम्हारा प्लस वन, ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट किया, टू एट जा सिक्सटीन माइनस सेवन टेन जा सेवेंटी, ऐसा हो गया, ठीक है। तो यहाँ से मॉडुलस हो गया तुम्हारा वन बाई टू और अंदर one into minus one minus one into minus eight plus one into minus, देखो सेवेंटी में सिक्सटीन चला जाएगा तो कितना बचेगा माइनस फिफ्टी फोर, है ना, माइनस फिफ्टी फोर ये बच जाएगा हमारा। तो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा मॉडुलस वन बाई टू और one into minus one minus one minus one into minus eight plus eight और plus one into minus fifty four तो माइनस फिफ्टी फोर ऐसा आ रहा है। और ये मॉडुलस बंद है हमारा, तो यहाँ पे देखो मॉडुलस है हमारा यहाँ वन बाई टू, यहाँ पर देखो माइनस फिफ्टी फाइव प्लस एट ये आ रहा है, तो वन बाई टू मॉडुलस के अंदर में है और साथ में माइनस फिफ्टी फाइव में अगर एट माइनस करते हैं तो फोर्टी सेवन आता है, तो one by two into minus forty seven आ गया, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग काटें तो यहाँ से तो क्या आ जाएगा, अगर देखो तो हाँ यहाँ से क्या आ जाएगा काटने के बाद टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स पॉइंट फाइव टू जा टेन, तो ये माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव है, तो क्योंकि मॉडुलस से बाहर आ जाएगा तो twenty three point five square units, और यही अपना आंसर है, ठीक है बच्चों, आगे समझ में। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन का ई। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, use determinant to show the show the following points are collinear. अपने को दिखाना है कि ये पॉइंट्स कॉलिनियर है, तो कॉलिनियर दिखाना है अपने को, तो इसका मतलब क्या हो गया कि कोई भी तीन पॉइंट कॉलिनियर कब होगा। कॉलिनियर का मतलब होता है कि तीन पॉइंट्स एक ही लाइन पर है, ये रहा ए, ये रहा बी, ये रहा सी। तो अगर ये तीन पॉइंट मिलके एक लाइन बना दे तो हम इसको कॉलिनियर बोल सकते हैं। लाइन बनाने का मतलब अगर ट्रायंगल का एरिया जीरो हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, कॉलिनियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो, तो ये सिंपली हम लोग गिवन पॉइंट्स जो दिया हुआ है हमारे पास, पॉइंट्स दिया हुआ है, ए का जो पॉइंट्स है, गिवन पॉइंट्स जो हमारे पास है क्या है, ए टू थ्री है, बी माइनस वन माइनस टू है और सी फाइव एट ये दिया हुआ है, ठीक है। ये पॉइंट्स दिया हुआ है हमारे पास, ठीक है। अब अगर हम लोग तो area of triangle zero proof हो जाएगा तो कॉलिनियर हो जाएगा, तो देन तो अपने को एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है। Area of triangle Area of triangle A B C equals to क्या आता है तुम्हारा, modulus of one by two x one, ठीक है, तो एक्स वन क्या है तुम्हारा टू, वाई वन क्या है three one, minus one minus two one, five eight one, ऐसा है, ठीक है। तो इक्वल्स टू क्या आ गया तुम्हारा मॉडुलस ऑफ वन बाई टू, और इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग, expand along R one, R one पर एक्सपेंड कर लेते हैं, तो क्या आ रहा है टू, और ये रो ये कॉलम ख़त्म, माइनस टू और माइनस एट माइनस थ्री, ये थ्री का सिंबल माइनस है तो माइनस हो जाएगा, ये रो ख़त्म ये कॉलम ख़त्म, one into minus one minus one और minus one into five five, और फिर क्या है तुम्हारा प्लस वन, अपना रो अपना कॉलम ख़त्म, एट इंटू माइनस वन तो minus eight minus minus two into five तो माइनस टेन, तो माइनस माइनस यहाँ क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा और साथ में टेन आ जाएगा, ठीक है, ऐसा। तो ये क्या आ गया तुम्हारा, देखो तो ध्यान से, तो मॉडुलस वन बाई टू और साथ में two into minus ten minus three into minus six और प्लस वन इंटू टू, ये आ गया। तो चलो देखो, तो यहाँ से क्या आ गया determinant a modulus one by two और माइनस ट्वेंटी प्लस एटीन और प्लस टू, ध्यान दो तो क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ पर determinant one by two into minus twenty plus twenty, ये तो जीरो हो गया ना हमारा, तो determinant one by two into zero equals to zero. तो since area of triangle A B C equals to zero, तो therefore A B C are collinear, क्योंकि ट्रायंगल तीन पॉइंट है और उसका एरिया जीरो हो रहा है तो वो जरूर एक ही लाइन में रहा होगा, आर कॉलिनियर, ठीक है बच्चों, तो ये कॉलिनियर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो टू का बी है हमारा, है ना, टू बी क्या है, use determinant to show that the following points are collinear. अपने को दिखाना है कि ये पॉइंट्स जो हम अपने को ये कॉलिनियर है। सेम क्वेश्चन है पिछले का तरह का ही। तो सॉल्यूशन यहाँ पर भी गिवन पॉइंट्स जो दिया हुआ है हमारे पास क्या है, गिवन पॉइंट्स आर, पॉइंट्स है हमारा A three eight, B minus four two, C टेन फोर्टीन है ना। तो area of triangle A B C, area of triangle A B C equals to, तो क्या आ जाएगा modulus of one by two determinant x one three y one eight one x two minus four है, वाई टू टू और वन, एक्स थ्री टेन है, वाई थ्री फोर्टीन है और ये साथ में वन। ये तो इसको एक्सपेंड कर लेते हैं आर वन के along, expand along R one, R one पर एक्सपेंड करते हैं इसको हम लोग। तो क्या आ रहा है तुम्हारा, देखो modulus of one by two, R one पर एक्सपेंड कर रहे हैं हम लोग, तो थ्री ये अपना रो डिलीट करेगा, अपना कॉलम डिलीट करेगा, टू वन जा टू माइनस फोर्टीन, फिर माइनस एट आ गया हमारा, ये अपना रो डिलीट करेगा, अपना कॉलम डिलीट करेगा, minus four minus four into one minus four minus one into ten minus ten और फिर प्लस वन, ये अपना रो डिलीट करेगा, अपना column minus four into fourteen minus fifty six और माइनस टू इंटू टेन ट्वेंटी, ऐसा हो गया। तो यहाँ से क्या है तुम्हारा मॉडुलस वन बाई टू, और अब देखो three into two minus fourteen कितना आएगा, minus twelve minus eight into minus fourteen और plus one into minus seventy six, fifty six और ट्वेंटी को ऐड करेंगे तो सेवेंटी सिक्स हो जाएगा। अब चलो देखो यहाँ से क्या आ रहा है, determinant one by two into minus twelve into three, twelve three जा थर्टी सिक्स, तो माइनस थर्टी सिक्स और माइनस माइनस प्लस, और फोर्टीन एट जा वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व होता है ना, फोर्टीन एट जा वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व और माइनस सेवेंटी सिक्स, ठीक है, ये आ गया और ये determinant बंद। अब देखो यहाँ पर क्या है, वन बाई टू प्लस में वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व और माइनस थर्टी सिक्स और सेवेंटी सिक्स, तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व, ठीक है। और अब देखो क्या आ रहा है तुम्हारा one by two into zero, तो ये तो क्या हो गया हमारा ज़ीरो हो गया। तो अब देखो यहाँ पर क्या आया कि since area of triangle A B C equals to zero, तो therefore A B C are collinear, A B C क्या हमारा कॉलिनियर है, ठीक है बच्चों, यही अपने को प्रूफ करना था। तो ये था हमारा टू का टू, टू का बी नंबर है ना, टू का दूसरा क्वेश्चन था ये। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। टू का सी मतलब टू का तीसरा क्वेश्चन है। देखो क्या है, फिर से use determinant so the following points are collinear, इसमें भी वही कॉलिनियर ही अपने को दिखाना है। तो सोल्यूशन हमारा जो गिवन पॉइंट्स है, गिवन पॉइंट्स आर, क्या क्या अपना पॉइंट्स है देख लो एक बार, P minus two five Q minus six minus seven, R minus five minus four, ऐसा है, ठीक है। तो, तो area of triangle, area of triangle P Q R equals to modulus of one by two minus two five one minus six minus seven one minus five minus four one, ये आ गया। चलो इसको एक्सपेंड कर लेते हैं हम लोग, एक्सपेंड अलोंग आर वन, तो क्या आ रहा है हमारा मॉडुलस ऑफ वन बाई टू, और आर वन पर एक्सपेंड करना है तो माइनस टू हो गया, पहला रो पहला कॉलम खत्म, minus seven into one minus seven minus one into minus four तो माइनस फोर तो minus minus plus four minus five, ये रो और ये कॉलम ख़त्म। सेकेंड देखो यहाँ पे फाइव वाला अपना रो और अपना कॉलम ख़त्म कर रहे हैं, तो minus six into one minus six और minus one into minus five तो माइनस फाइव तो माइनस माइनस प्लस फाइव और प्लस वन, अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा तो minus six into minus four तो सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस सेवन इंटू फाइव है ना, seven minus minus plus seven five जो थर्टी फाइव, तो यहाँ पे ऑलरेडी माइनस है तो यहाँ पर थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ रहा है मॉडुलस वन बाई टू आ रहा है, और अब देखो minus two into minus three आ गया, minus seven plus four minus three आ रहा है, और यहाँ से minus five into minus one और plus one into minus eleven है ना, twenty four minus thirty five minus eleven आ गया, और यहाँ से हमारा ये मॉडुलस, मॉडुलस के अंदर में पूरा का पूरा है, तो ये मॉडुलस वन बाई टू, अब minus two into minus three six minus minus plus five और minus one into minus eleven तो इलेवन, तो ये क्या रहा है तुम्हारा modulus one by two into eleven minus eleven, तो ये तो जीरो हो गया हमारा, ठीक है। तो क्या आ गया तुम्हारा one by two into zero equals to zero. तो यहाँ पर देखो जो हमारा जो था पॉइंट वो था पी क्यू आर, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो since area of triangle P Q R equals to zero, तो therefore P Q R are collinear, ये हमारा कोलिनियर है, ठीक है बच्चों, यही अपने को प्रूफ करना था। चलो हम लोग अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है कि find the value of K, K का वैल्यू निकालना है which the point A B और सी ये कोलिनियर है। तो अपने पास क्या दिया है तुम्हारे पास सोल्यूशन गिवन है ना, क्या दिया हुआ है कि A three minus two, B K two, C eight eight are collinear, are ये कॉलिनियर है, तो इसका मतलब क्या हो गया, area of triangle A B C equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये क्या होता है तुम्हारा area of triangle, modulus of one by two और determinant three minus two one K two one और एट एट वन, ये क्या आ गया हमारा, ज़ीरो आ गया। ठीक है, तो अब थोड़ा देखो ध्यान से, तो ये वन बाई टू है ना, one by two modulus of one by two है, तो अपने को के का वैल्यू निकालना है, के का क्या निकालना है, वैल्यू निकालना है। तो मॉडुलस ऑफ, जैसे कि मान लो, अच्छा ये वन बाई टू को तो इस साइड में लेके आएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो हटाओ, तो सिर्फ क्या आया मॉडुलस ऑफ थ्री माइनस टू वन और के टू वन और एट एट वन, ठीक है, इक्वल्स टू क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। तो अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं, एक्सपेंड अलोंग आर वन, तो क्या आ रहा है तुम्हारा मॉडुलस ऑफ क्या आ रहा है, देखो यहाँ पर थ्री, ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट किया, टू वन जा टू माइनस एट, ठीक है, और फिर देखो माइनस है two minus minus plus two हो गया, प्लस टू हो गया यहाँ से देखो ध्यान से, तो ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट कर दिया, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा k into one k minus eight और फिर प्लस वन, अपना रो अपना कॉलम डिलीट किया, एट के minus sixteen, eight के minus sixteen equals to zero. अच्छा मॉडुलस है जीरो आ रहा है तो क्या कहते हैं मॉडुलस की वैल्यू जीरो, इधर जीरो है तो मॉड भी वही हो जाएगा तुम्हारा, तो यहाँ पर हम लोग मॉडुलस छोड़ भी सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग मॉडुलस छोड़ देंगे क्योंकि मॉडुलस ऑफ किसी भी नंबर का मॉडुलस जीरो है, जैसे है ना, तो मॉड एक्स, कोई भी mod x equals to zero है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो मॉड हम यहाँ पे छोड़ भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ ही छोड़ देना है अपने को यहाँ पर, तो छोड़ देंगे तो अभी क्या आ जाएगा three into two into minus eight, तो माइनस सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पर टू के minus two into eight eight sixteen आ गया, और प्लस वन इंटू एट के एट के minus sixteen equals to zero हो गया। तो अभी देखो यहाँ से क्या आ रहा है, minus eighteen plus two k minus sixteen plus eight k minus sixteen equals to zero.
अभी देखो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा एट के और टू के, टेन के और माइनस सिक्सटीन, सिक्सटीन थर्टी टू और एटीन फिफ्टी इक्वल्स टू कितना आ गया, जीरो आ गया हमारा। तो यहाँ से देख लो क्या आ रहा है हमारा, टेन के इक्वल्स टू फिफ्टी आ रहा है, तो के का वैल्यू कितना आया हमारा फिफ्टी बाई टेन, तो ये कैंसिल हो गया, क्या आ गया फाइव आ गया। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से हमारा के का जो वैल्यू आ रहा है वो फाइव आ रहा है और यही अपना आंसर है। ठीक है, समझ में आ गई। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ भी सेम क्वेश्चन है, थर्ड के तरह का है, के का वैल्यू निकालना है, पॉइंट ये जो है कोलिनियर है, तो क्या है तुम्हारा solution, given given points P five five Q K one R eleven seven are collinear, ये कोलिनियर है। ठीक है, तो दिस इम्प्लाइज क्या हो जाएगा, area of triangle P Q R equals to zero. इसका मतलब क्या हो गया, modulus of one by two determinant five five one K one one eleven seven one equals to क्या हो गया हमारा, ज़ीरो हो गया। ठीक है, तो ये मॉडुलस ऑफ वन बाई टू क्योंकि जीरो है तो हम लोग बस उसको हटा देते हैं, वन बाई टू को उधर लेके जाते हैं तो वो जीरो ही हो जाएगा, और मॉडुलस छोड़ भी देंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, तो छोड़ देते हैं हम यहाँ पर मॉडुलस। ये आ रहा है five five one K one one eleven seven one और ये जीरो है। अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं, के का वैल्यू हमारा आ जाएगा। Expand along, expand along R one, R one पर इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, तो फाइव अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, one into one one minus seven और माइनस फाइव अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, तो क्या होगा K into one K minus one into eleven eleven और प्लस वन अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, K into seven seven K minus one into eleven eleven equals to क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा five into minus six minus five K minus minus plus five into eleven fifty five plus seven K minus eleven equals to zero. तो चलो देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, सबसे पहले तो सेवन के माइनस फाइव के तो टू के बचा और माइनस फाइव सिक्स या थर्टी plus fifty five minus eleven equals to क्या आ गया, ज़ीरो। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है हमारा अभी two k plus fifty five minus forty one equals to zero. तो यहाँ से क्या दिख रहा है, तो two k plus fifty five minus forty one तो फोर्टीन बच रहा है इक्वल्स टू ज़ीरो। अब हम लोग इधर लेके चलते हैं तो two k equals to minus fourteen और यहाँ से के का वैल्यू करो तो माइनस फोर्टीन बाई टू, तो टू सेवन या फोर्टीन तो माइनस सेवन, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, तो हम लोगों का ये क्वेश्चन था फोर्थ क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, फिर वही सेम क्वेश्चन है, find the value of k for which the point, ये पॉइंट हमारा फिर से कोलिनियर है तो सेम क्वेश्चन है पिछले के तरह का। तो solution given the points A one minus one, B two k, C four five are collinear, ये हमारा कोलिनियर है। ठीक है, तो अगर ये कोलिनियर है तो दिस इम्प्लाइज क्या हो जाएगा, area of triangle A B C equals to zero equals to क्या हो गया, ये ज़ीरो। तो ये area of triangle A B C क्या हो जाएगा, modulus of one by two determinant one minus one one two k one है ना, y one x one y one x one y one one x two y two one x three four five one, और इसकी वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। <clears throat> तो देखो अब यहाँ से क्या होगा, मॉडुलस वन बाई टू, तो क्योंकि ये ज़ीरो है तो उधर जाके सारा ज़ीरो हो जाएगा, मॉड भी क्या है ज़ीरो का तो सेम ही वही नंबर आ जाता है, तो ये हो जाएगा one minus one one two k one और फोर फाइव वन इक्वल टू क्या है हमारा, ज़ीरो है। अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं, एक्सपेंड अलोंग आर वन, किसी पर एक्सपेंड कर सकते हैं, R one R two R three किसी पर एक्सपेंड कर लो। तो एक्सपेंड अलोंग आर वन, तो क्या आ जाएगा हमारा वन, अपना रो अपना कॉलम डिलीट किया, k minus five minus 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 plus one हो जाएगा, फिर अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा टू माइनस फोर और फिर प्लस वन, अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा ten minus four k equals to zero. तो यहाँ से कितना आ रहा है, k minus five plus one into minus two plus ten minus four k equals to zero. तो यहाँ से देखो four k minus four k plus k तो minus three k minus five plus minus minus two plus ten equals to zero. तो क्या आ रहा है यहाँ से देखो, minus three k ten minus seven plus three equals to zero. तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है हमारा, Three k equals to three, तो के का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा थ्री बाई थ्री, और ये कैंसिल होके वन हो गया, तो ये हमारा वन हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, find the value of k। अपने को के का वैल्यू निकालना है। Area of triangle A B C, vertex दिया हुआ है, उसका एरिया थर्टी फाइव है। सॉल्यूशन गिवन है ना, area of triangle A B C, ठीक है, equals to thirty five square units, where A का कोऑर्डिनेट जो है वो दो माइनस सिक्स है, बी का जो कोऑर्डिनेट है वो फाइव फोर है, और सी का जो कोऑर्डिनेट है वो के फोर है। ठीक है, तो ये तो दिस इम्प्लाइज क्या आ जाएगा, modulus of one by two, two minus six one, five four one, k four one, और इसकी वैल्यू कितना है थर्टी फाइव। ठीक है, तो वन बाई टू को उधर लेके चले जाते हैं, मॉडुलस रहने देते हैं यहाँ पर हम लोग, मॉडुलस, और ये हो गया हमारा two minus six one, five four one, k four one, और इधर थर्टी फाइव टू जा क्या आ गया सेवेंटी। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर हम लोग इसका एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंड अलोंग आर वन, तो ये तो मॉडुलस है, ऐसे मॉडुलस ले लेते हैं हम लोग, या अभी रहने देते हैं, अभी मॉडुलस लिख लेते हैं, मॉडुलस ऑफ भी लिख लेते हैं, मॉडुलस ऑफ। अभी देखो टू अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, four into one four minus four हो गया, माइनस माइनस प्लस सिक्स, अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, फाइव इंटू वन फाइव और माइनस वन इंटू के के, और प्लस वन अपना रो अपना कॉलम डिलीट करेगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी और माइनस फोर इंटू के फोर के, और ये आ गया हमारा सेवेंटी। ठीक है, तो अब ये क्या है तुम्हारा modulus two into zero plus six five जा thirty minus six k plus one into twenty twenty minus four k equals to seventy, और यहाँ पे क्या आ गया जीरो, अब माइनस ए प्लस देखो यहाँ पर क्या है थर्टी अब plus twenty fifty, thirty plus twenty कितना आ गया हमारा फिफ्टी, माइनस सिक्स के माइनस फोर के माइनस टेन के इक्वल्स टू कितना आ रहा है सेवेंटी। अब यहाँ से देखो ध्यान से, मॉडुलस फिफ्टी minus ten k equals to seventy. देखो ध्यान से, अब यहाँ पर क्योंकि मॉडुलस अपने को पता नहीं है कि मॉड के अंदर का चीज़ पॉजिटिव है या निगेटिव है, तो इसीलिए ये प्लस माइनस दोनों के साथ खुलेगा। तो इसका जब मॉड हटाएंगे तो 50 माइनस टेन के, जैसे ही इसका मॉड हटाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, इस साइड प्लस माइनस सेवेंटी दोनों ले लेंगे, क्योंकि हमको पता नहीं ये मॉड का, मॉड के अंदर का चीज़ जो है ये 50 माइनस टेन के प्लस सेवेंटी भी हो सकता है और माइनस सेवेंटी भी हो सकता है। तो अब एक बार सेवेंटी प्लस के साथ लेंगे, एक बार माइनस के साथ लेंगे। Fifty minus fifty minus ten के इक्वल टू एक बार सेवेंटी ले लो और फिफ्टी माइनस टेन के इक्वल टू माइनस सेवेंटी ले लो। तो यहाँ पे टेन के है ये हमारा, तो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा, देखो minus ten k equal to seventy minus fifty और यहाँ भी minus ten k equal to minus seventy minus fifty, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा minus ten k equal to twenty और minus ten k equal to minus one hundred and twenty. तो यहाँ से क्या आ रहा है k equal to twenty by minus ten और k equal to minus one twenty by minus ten. तो यहाँ से तो एक जीरो ये ख़त्म, माइनस माइनस भी ख़त्म हो गया, यहाँ से ये जीरो ख़त्म हो गया। तो फाइनली देखो हमारा जो k का वैल्यू आ रहा है वो एक आ रहा है माइनस टू और k का वैल्यू जो आ रहा है वो आ रहा है ट्वेल्व। तो फाइनली अगर देखा जाए तो k का दो वैल्यू आया माइनस टू और ट्वेल्व, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यह था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, है ना, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, चलो हम लोग अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन, सेम क्वेश्चन है, ए बी सी दिया हुआ है, थ्री पॉइंट्स है और इसका जो एरिया है फोर स्क्वायर यूनिट है, तो के का वैल्यू निकालना है। सेम पिछले के तरह का ही क्वेश्चन है। तो सोल्यूशन गिवन क्या दिया हुआ है, area of triangle A B C equals to four square units where, जहाँ पर ए का जो कोऑर्डिनेट है वो है माइनस दो जीरो, बी का जो कोऑर्डिनेट है वो है जीरो चार और सी का जो कोऑर्डिनेट है वो है जीरो के। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो अब क्या आ जाएगा तुम्हारा modulus of one by two minus two zero one zero four one zero k one और इसकी वैल्यू किसके बराबर है, फोर के बराबर है। ठीक है, तो देखो यहाँ से अब इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। तो इसमें देखो दो जीरो किस में आ रहा है, रो कॉलम वन में आ रहा है, तो इसको कॉलम वन पर एक्सपेंड करो, वो ज़्यादा इजी हो जाएगा। Expand along कॉलम वन। तो क्या हो गया हमारा, modulus of one by two minus two, अब ये अपना रो अपना कॉलम डिलीट कर रहा है, फोर इंटू वन फोर और माइनस वन इंटू के के। उसके बाद तो माइनस जीरो प्लस जीरो है, कुछ करना ही नहीं है अपने को, ये चार आ गया यहाँ पर हमारा। तो अब देखो ये वन बाई टू है तुम्हारा, ये मॉडुलस ऑफ वन बाई टू, तो वन बाई टू को उधर लेके चले जाते हैं, तो ये क्या आ गया, एट आ गया हमारा। और यहाँ पे modulus minus eight minus minus plus two k ऐसा चल रहा है, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, ये इधर, तो जब इसका मॉडुलस छोड़ेंगे तो एट के साथ प्लस माइनस दोनों आ जाएगा। हम लोग ऐसा करते हैं इक्वल्स टू यहाँ पर टू इंटू फोर एट यहाँ लिख लेते हैं, तो ये आ गया minus eight plus two k equals to plus minus eight आ जाएगा, क्योंकि मॉडुलस हटा रहे हैं, तो इसका प्लस का वैल्यू और माइनस दोनों में ये एट आता है। तो यहाँ से क्या आ गया हमारा, minus eight plus two k equals to eight हो गया, और minus eight plus two k equals to minus eight आ गया। तो two k equals to eight plus eight और two k equals to minus eight minus minus plus eight, तो यहाँ से तो ये जीरो हो गया। और इधर क्या आ रहा है तुम्हारा, देखो k equals to sixteen by two और k equals to zero by two. तो फाइनली देखो हमारा जो k का वैल्यू है ये तो एट हो रहा है, तो k का वैल्यू कितना आया एट और ज़ीरो। तो ये हमारा आंसर हो गया, k का वैल्यू एट और ज़ीरो। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है बच्चों। चलो हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है क्या कि ए बी सी ये कॉलिनियर है, तो प्रूफ अपने को ये करना है। तो देखो गिवन क्या दिया हुआ है कि गिवन ए ए जीरो है ना, given A A zero B zero B and C one one are collinear, ये कोलिनियर है। तो इसका मतलब क्या आ जाएगा कि इसका एरिया जीरो आ जाएगा। तो एरिया जीरो आ जाएगा तो मॉडुलस वन बाई टू तो उस साइड जाके जीरो ही होता है। A zero one zero B one और one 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 one, actually में ये क्या हो जाएगा हमारा जीरो आ जाएगा, determinant जीरो आ जाएगा। इधर तो अगर मान लो मॉडुलस, अगर हम लोग मॉडुलस ऑफ वन बाई टू भी लिखते तो ये भी उधर जाके जीरो ही हो जाता, तो इसके लिखने की ज़रूरत ही अपने को नहीं पड़ती, इतना ही जीरो हो जाएगा हमारा। अब इसको एक्सपेंड कर लो किसी पर, तो expand along, expand along R one, R one पर इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो तो दिस इम्प्लाइज ए, ये अपना रो अपना कॉलम ख़त्म, तो B minus one minus zero plus one, ये रो ये कॉलम ख़त्म, zero minus B, zero minus B equals to zero. तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, ए बी माइनस ए, ये जीरो आ गया, plus minus minus B equals to क्या आ रहा है जीरो। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ से ए बी को इधर ही रहने देते हैं और ए प्लस बी इधर लेके आ गए। अब दोनों साइड ए बी से डिवाइड कर देते हैं, A B by A B equals to A plus B by A B, ठीक है। तो अब देखो इसको A B by A B ये तो कट के वन आ गया, तो one equals to A by A B, A B A के भी नीचे है और B by A B, B के भी नीचे ए बी है, तो यहाँ से बी बी कटा, यहाँ से ए ए कटा, यहाँ भी वन बचा, यहाँ भी वन बचा। तो इस तरह से क्या आ रहा है हमारा, अगर one equals to one by A plus one by B, और इसी को थोड़ा अरेंज करके लिख लो, तो पहले लिख लेते हैं one by A plus one by B equals to one, और यही अपने को प्रूफ करना था। तो ठीक है बच्चों, कि आप लोग को उम्मीद करते हैं समझ में अच्छे से आ गई होगी। आ, हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो गया। तो बच्चों वीडियो को आप लोग जल्दी जल्दी लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो। Thank you. मिलेंगे अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय।